किसी की चार दिन की ज़िंदगी सौ काम करती है, किसी की सौ बरस की ज़िंदगी में कुछ नहीं होता। हेलो दोस्तों, मैं Kamal Singh स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel study with punahur में। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे रीजनिंग। एक हफ्ता हमारा रीजनिंग चलेगा, हम एक हफ्ते मैथ पढ़ चुके, एक हफ्ते जीएस पढ़ चुके। रीजनिंग की आज हमारी चौथी क्लास है। रीजनिंग की हम तीन क्लास पढ़ चुके। चैप्टर का नाम है सादृश्यता। हमने काफ़ी चीज़ें सीखी। आज हम अलग टाइप के सवाल पढ़ेंगे। हमने कई प्रकार के सवाल पढ़े, आज अगला टाइप पढ़ेंगे। मैंने आपको सबसे पहले बताया कि आपको ए से जेड तक उनके क्रमांक याद होने चाहिए कि बी किस स्थान पर आता है, सी किस स्थान, जैसे बी दूसरे नंबर पर, डी चौथे नंबर पर, जेड छब्बीसवें नंबर पर, वाई पच्चीसवें नंबर पर, और उनका उल्टा। मैंने आपको पिछली क्लासों में सिखाया था कि जैसे अज बाई कक्ष डब यू फौ गट हाई स्कूल इंटर जग कपलो मन, उल्टा जैसे कप के का पी लो यल ओ मन यम यन डब डी का डब्लू डब साबुन। मैंने बताया था आपको ट्रिक। ट्रिक का मतलब होता है आपको संकेत मिल जाएगा, आसानी हो जाएगी। अगर ये संकेत ना होते तो आपको काफ़ी दिक्कत पड़ती याद करने में, याद तो हो जाता लेकिन दिक्कत पड़ती। देखते हैं हम प्रश्न पर चलते हैं सीधा। हमने तीन क्लास में प्रश्न पढ़ लिए, अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न है हमारा P A N. P A N को इसने लिखा है टी डी एम। प्रश्न का टाइप अलग है। ऑप्शन देखिए पहले, option G I L K M G, option B है, ऑप्शन बी कह रहा है H O T H O T K L G, option C है man M A N Pam P A M, और ऑप्शन डी है आपका शिप यस I P को इसने क्या लिखा है डब्ल्यू एल ओ। अब देखिए ये प्रश्न अलग टाइप का है दोस्तों। ये कह रहा है कि इसने पैन को इसने क्या लिखा है टी डी एम, पैन को इसने क्या लिखा है टी डी एम। तो कह रहा है कि जो इसके साथ इसको बदल के ये रखा गया है तो निम्न में से किस युग्म में, किस युग्म मतलब जोड़ा, किस जोड़े में वही परिक्रिया की गई है जो इसमें की गई है। अभी तक क्या था कि इसके साथ जो परिक्रिया की गई तो इसके इसको बदल के ये रखा, तो आगे दे देता कि इसको बदल के क्या रखेंगे। तो हम केवल एक ऑप्शन हमें चेक कर चेक करना पड़ता था, मतलब एक परिक्रिया करनी पड़ती थी। अब चेक करने के लिए हमें चारों ऑप्शन को ट्राई करना पड़ेगा कि ये जो प्रक्रिया इसके साथ की गई है, यही प्रक्रिया निम्न में से किस युग्म के साथ की गई है। तो सबसे पहले आप देखिए, अपोजिट तो है नहीं, क्योंकि पी का होता है कप, के पी, अपोजिट लिखा नहीं, हम क्रमांक लिखते हैं। पी का होता है दोस्तों सोलह, ए का होता है एक, एन का चौदह, टी का होता है बीस, डी का चार और यम का तेरह। अब आप ये देखेंगे कि सोलह से बीस हुआ, क्या हुआ भैया, प्लस चार हुआ, और एक से चार हुआ प्लस तीन हुआ, और चौदह से तेरह हुआ माइनस एक हुआ। मतलब कहने का कि एक बार प्लस चार, फिर प्लस तीन, फिर एक बार माइनस वन। निम्न में से यह प्रक्रिया किसके साथ की गई है? जो भी ये प्रक्रिया जिसके साथ भी की गई वही हमारा उत्तर ऑप्शन हमें चारों ट्राई करने पड़ेंगे। मान लीजिए ए सही हो, बी सही हो, हम करते चले जाएंगे, जिसमें हमारा यही प्रक्रिया जो इसके साथ की गई है निम्न में से मिल जाएगा, हम देख लेंगे। अब देखिए जी का मतलब क्या, इसमें अब ये देखिए इन सवालों में आपको क्रमांक याद होना बहुत ही जरूरी, तभी आप कर पाएंगे। इसमें समय लगता है, लेकिन अगर आपको क्रमांक याद है तो आप दिमाग में भी हल कर सकते हैं। देखिए जी का सात, आई का नौ, एल का बारह, इधर के का ग्यारह है, एम का तेरह है, जी का सात। देखिए सात से ग्यारह हुआ, चार प्लस हुआ, सही जा रहे हैं हम, चार प्लस हुआ, सही है। इसमें हमने चार प्लस किया था, फिर तीन प्लस, देखिए नौ चार तेरह, हमारा गलत हो गया ये प्रश्न। देखिए कैसे, इसने पहले वाले में सोलह से क्या किया था, सोलह से बीस किया था, चार प्लस किया था। ये तो सात प्लस चार, चार तो प्लस कर रहा है, चार तो इसने प्लस किया पहले वाले में, लेकिन इसने दूसरे वाले में एक से चार रखा था, तीन प्लस किया था। अब देखिए नौ चार तेरह, ये दोनों में चार प्लस कर रहा है, इसका मतलब ऑप्शन हमारा ये गलत हो गया। दूसरा चेक करते हैं, यच का होता है आठ, ओ का होता है पंद्रह और टी का बीस, के का ग्यारह, एल का बारह, जी का सात। अब देखिए पहले वाले में इसने चार प्लस किया था, सोलह से बीस किया था ना। अब देखिए आठ तीन ग्यारह, ये पहले ही गलत हो गया क्योंकि आठ तीन ग्यारह प्लस तीन कर रहा है इसमें, इसमें प्लस तीन, अब प्लस तीन कर रहा है, हमारा होना क्या चाहिए प्लस चार, ये ऑप्शन भैया गलत हो गया। अब ये देखिए यम का मतलब क्या होता है तेरह, ए का एक, एन का चौदह, पी का सोलह, ए का एक, एम का तेरह। अब देखिए समझिए बात को, इसने तेरह से प्लस तीन किया, प्लस तीन गलत हो गया क्योंकि तेरह से चार प्लस कर रहा है ना पहले वाले में, ये भी गलत। अब इसको देखते हैं, जब तीन गलत हैं तो एक आप आंख मूंद के सही कर दीजिए, वही तो सही होना है, लेकिन हम ट्राई करेंगे, चेक करेंगे, चेक जरूर करना है आपको। देखिए यस का क्या होता है उन्नीस, आई का नौ, पी का सोलह, डब्लू का क्या होता है दोस्त तेईस, डब्लू का तेईस, यल का बारह, ओ का पंद्रह। अब देखिए आप, पहले वाले में इसने प्लस चार किया था सोलह से बीस, प्लस चार कर रहा है कि नहीं कर रहा? बिल्कुल कर रहा है। देखिए उन्नीस से तेईस। दूसरे वाले में इसने तीन प्लस किया था, कैसे? ए से डी, यानी एक से चार में गया था प्लस तीन। अब देखिए प्लस तीन कर रहा है कि नहीं दूसरे वाले में, नौ तीन बारह, प्लस तीन कर रहा है, बिल्कुल सही है। आई जे के एल, तीन आगे बढ़ा। अब इसने इधर एक माइनस किया था, चौदह से तेरह गया था, यानी एन से यम एक पीछे। अब देखिए एक पीछे हो रहा है कि नहीं, सोलह से पंद्रह हुआ भैया, एक माइनस हो गया। पी से ओ, एक पीछे है ना, ओ के बाद पी आता है, पी के पहले ओ, यानी एक इसने एक वर्ण पीछे किया था, चौदह से तेरह हुआ था। ये देखिए प्लस चार प्लस तीन plus one minus one, plus चार प्लस तीन माइनस वन, वही प्रक्रिया कर रहा है जो इसमें आपको यह देखना है कि जो प्रक्रिया इसके साथ की गई है निम्न युग में, निम्न युग्मों में से यह प्रक्रिया किस युग्म के साथ की गई है, वही हमारा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं अगले प्रश्न। प्रश्न कह रहा है कि चार अनुपाते तेरह, यानी चार तेरह में जो प्रक्रिया की गई है इसके साथ, वही प्रक्रिया निम्न में से किसके साथ की गई है। पहले देखा जाए कि इसके साथ क्या किया गया है, जो इसके साथ किया गया है वही निम्न में से किसके साथ किया गया यह देखना है। चार से बत्तीस हुआ, यानी चार अठे बत्तीस, चार का गुणा अगर आठ बार करते तो बत्तीस आ सकता है, लेकिन चार अठे बत्तीस ये यहां पर भी होना चाहिए। दस अट्ठे अस्सी गलत है, आठ अठे अड़तालीस ये भी गलत है, छह अठे अड़तालीस, पांच अठे चालीस, यानी कि यह यह प्रक्रिया नहीं होगी। हमने सोचा कि अगर चार गुणे आठ कर दे, चार अठे बत्तीस हो जाएगा, तो वही इनका गुणा आठ बार करने से वही आना चाहिए, लेकिन ये नहीं आया, इसका मतलब यह गलत हो गया। अब देखिए चार का वर्ग क्या होता है, सोलह, सोलह बत्तीस, तो दस का वर्ग सौ प्लस दस एक सौ दस गलत है। अब देखिए चार का क्यूब करें हम, चार का क्यूब क्या होता है, चौसठ भागे दो, बत्तीस आ जाएगा। समझिए चार का क्यूब माइनस दो करने पर बत्तीस आ रहा है। अब इनमें भी वही प्रक्रिया इनमें से किसके साथ हुई, यानी पहले वाले का क्यूब माइनस दो, चार का क्यूब माइनस दो किया, चार का घन होता है कितना, चौसठ, और चौसठ में जब दो का भाग दे तो आ जाएगा बत्तीस। अब देखिए प्रत्येक ऑप्शन हमें चेक करना पड़ेगा। दस का घन करिए एक हजार, माइनस दो करेंगे तो पांच सौ आएगा, यानी हमारा पहला ऑप्शन गलत है, एक सौ साठ है, गलत हो गया। आठ का घन करिए आप, आठ अठी चौसठ, आठ घन होता है पांच सौ बारह, आठ अठी चौसठ गुणे आठ, आठ चौक बत्तीस तीन, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस तीन इक्यावन, पाँच सौ बारह। पाँच सौ बारह भागे दो करिए आप, पाँच सौ बारह भागे दो करिए तो आ जाएगा ढाई सौ दो, दो सौ छप्पन आना चाहिए, दो सौ छप्पन, ये भी गलत है, दो, दो सौ अड़तालीस आ रहा है। अब यहां देखिए छह का घन करिए आप, छह का घन कितना होता है, छह छह छत्तीस, छत्तीस छक्का दो सौ सोलह। छह का घन दोस्तों होता है दो सौ सोलह भागे दो करिए एक सौ आठ आ गया। इसका मतलब ये ऑप्शन हमारा, हमारा ऑप्शन ये सही होता दिख रहा है। ये गलत हुआ, यानी कि पहले वाली संख्या का घन क्यूब भागे दो करने से ये अंक आना चाहिए, क्योंकि यही प्रक्रिया इसमें हमने किया, पहले वाले का घन किया भागे दो किया तो ये इधर वाली संख्या हमें मिल गई थी बत्तीस, क्योंकि चार का घन चौसठ भागे दो बत्तीस। इस ये गलत हुआ इस प्रक्रिया में, ये गलत हुआ, ये हमारा सही हुआ। देखिए पहले वाले का हमने घन किया दो सौ सोलह भागे दो तो एक सौ आठ हमें इधर वाली संख्या मिल गई। इसका भी करके देख लेते हैं, वैसे सही है, ये चेक कर लेते हैं। पांच का वर्ग कितना, पांच का घन कितना होता है एक सौ पच्चीस भागे दो करिए, दशमलव में आएगा, बासठ आना नहीं। इसका मतलब ऑप्शन सी आपका सही है, एक सौ आठ, छह एक सौ आठ सही हो जाएगा। अब इसको भैया देख लीजिए आप, इसका अगर हम करें कि सात गुणे तीन प्लस तीन तो क्या चौबीस आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। सात गुणा तीन में सात त्रिको इक्कीस प्लस तीन चौबीस। अब यही प्रक्रिया यानी पहले वाली संख्या का गुणा तीन प्लस तीन करना चाहिए, अगर हमारा आ रहा है वही ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए तीस का गुणा तीन में, सात का गुणा तीन में किया था प्लस तीन, मतलब पहले वाली संख्या का गुणा तीन प्लस तीन करने पर हमारा इधर वाली संख्या हमारी आई। यही प्रक्रिया इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, जिसमें सही हो गई वही हमारा उत्तर। तीस का गुणा तीन में तीस त्रिको नब्बे प्लस तीन तिरानवे, ऑप्शन गलत हो गया, सौ है। अब देखिए तेईस का गुणा तीन में उनहत्तर, तेईस त्रिको उनहत्तर प्लस तीन बहत्तर, ये तो हमारा सही हो गया। तेईस गुणे तीन प्लस तीन किया बहत्तर सही है, इसको देख लेते हैं। उन्नीस का गुणा तीन में उन्नीस त्रिको संतावन, संतावन प्लस तीन करेंगे तो साठ आ जाएगा, ये हमारा गलत हो गया। और ग्यारह का गुणा तीन में ग्यारह त्रिको तैतीस प्लस तीन आ जाएगा छत्तीस, ये भी हमारा गलत। ऑप्शन नंबर बी हमारा दोस्तों सही है, क्योंकि सात त्रिक इक्कीस प्लस तीन चौबीस और तेईस त्रिको उनहत्तर प्लस तीन बहत्तर, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है, बाकी तीन गलत हो गए। चलते हैं अगले प्रश्न पर।
देखते हैं अगला प्रश्न। ये प्रश्न कह रहा है कि इसके साथ जो प्रक्रिया की गई है निम्न में से किस विकल्प के साथ वही प्रक्रिया की गई है जो प्रश्न के साथ की गई है। अब देखिए, चार का गुणा दो बार अगर करें और एक प्लस कर दें, यानी चार गुणे दो प्लस वन, तो अगली संख्या आ रही है। चार गुणे दो प्लस वन करने में अगली संख्या आ रही है, चार दूनी आठ प्लस एक नौ आ जाएगा। और नौ का गुणा अगर चार में कर दें, नौ गुणे चार प्लस वन, तो आ रहा है सैंतीस। कहने का मतलब यह है कि पहले वाली संख्या में दो का गुणा प्लस वन, तो अगली वाली संख्या आ रही है, और फिर अगले वाली संख्या का चार का गुणा प्लस वन, देखिए चार दूनी आठ प्लस वन नौ, और नौ का गुणा चार के साथ प्लस वन, तो अगली वाली संख्या आए। यह प्रक्रिया, यह प्रक्रिया इनमें से किसके साथ हो रही देखते हैं। देखिए सात गुणे दो, पहला ऑप्शन हम चेक कर रहे हैं, सात का गुणा दो से करेंगे प्लस वन, सात का गुणा दो में चौदह प्लस वन एक पंद्रह तो आ रहा है, ये तो हमारा सही हुआ पहला। अब इसका भी देखें आ रहा है कि नहीं आ रहा, कैसे। अब चार का गुणा करना है हमें इस बाई संख्या के साथ चार का गुणा, पहले हमने किया दो का गुणा प्लस वन, फिर चार का गुणा प्लस वन, चार दूनी आठ प्लस एक नौ, नौ गुणे चार प्लस वन सैंतीस, नौ चौक छत्तीस एक सैंतीस। अब देखते हैं इसके साथ हमने गुणा किया, गुणे दो प्लस वन किया तो अगली संख्या पंद्रह, सात दूनी चौदह एक पंद्रह। अब हमें करना है गुणे चार प्लस वन, तो पंद्रह चौको साठ, साठ एक इकसठ आ रहे हैं, बासठ लिखा है, ऑप्शन हमारा गलत हो गया। देखिए ये वाला देखिए, छह का गुणा दो में प्लस वन, छह दूनी बारह एक तेरह, सही है। अब गुणे चार प्लस वन, तेरह चौको बावन एक तिरपन आना चाहिए, ऑप्शन गलत हो गया। इसको देखिए नौ का गुणा दो बार, नौ गुणे दो प्लस वन करिए, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, ये सही है। और उन्नीस का गुणा हम चार प्लस वन करेंगे, बीच वाली संख्या से गुणे चार प्लस वन, गुणे चार प्लस वन, उन्नीस का गुणा चार में करेंगे छिहत्तर प्लस एक सतहत्तर, ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। देखिए पहली वाली संख्या में गुणे दो प्लस वन करना है तो नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, और उन्नीस का गुणा चार प्लस वन करना है, उन्नीस चौक छिहत्तर प्लस एक सतहत्तर, इसको भी चेक कर लेते हैं। देखिए पांच गुणे दो प्लस वन, पांच गुणे दो प्लस वन तो पांच दूनी दस प्लस एक ग्यारह, ये पहले ही गलत हो गया, ग्यारह आ रहा है गलत, हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है बारह बीस अट्ठाईस, जो प्रक्रिया इसके साथ, तो कह रहा है कि निम्न में से किसके साथ में प्रक्रिया हुई है। देखिए बारह प्लस आठ करने पर हमें अगली संख्या मिल रही है, यानी कि यह संख्या कब मिल रही है, प्लस आठ करने में, फिर इसमें प्लस आठ करने में अगली संख्या मिल रही है। अब हम देखेंगे कि निम्न में से किसके साथ आठ आठ जोड़ रहा है। अगर आठ आठ नहीं जोड़ रहा, पहले तो आठ आठ में मिले विकल्प, अगर नहीं मिल रहे तो फिर दोनों में सेम संख्या जुड़नी चाहिए। कहने का मतलब कि 12 प्लस आठ बीस प्लस आठ, यानी कि जितना जितना इसमें आठ आठ जोड़े हैं तो सेम अंक दोनों में, जितने मतलब गैप समांतर है इसमें, सम अंतर मतलब 12 आठ बीस बीस आठ अट्ठाईस, यानी आठ आठ प्लस कर रहा है, तो जो भी प्लस करे वही वही संख्या बार बार प्लस होनी चाहिए। देखिए इसमें तीन में जब जोड़ेंगे आप तो पंद्रह आने में बारह प्लस करना पड़ेगा, बारह तीन पंद्रह, अब इधर तीन है गलत हो गया, इधर तो बारह प्लस कर रहा है लेकिन इधर तीन प्लस है, गलत हो, सेम प्लस होना चाहिए, सेम जुड़ना चाहिए। इसे देखिए इधर हो रहा है नौ का, जब आप जोड़ेंगे सत्ताईस करेंगे तो नौ प्लस अठारह नौ सत्ताईस, अब देखिए नौ ही आगे जुड़ना चाहिए तो सत्ताईस नौ कितना होगा छत्तीस, ऑप्शन ये भी गलत। और इसे देखिए अठारह में प्लस बारह किया तो कितना आया तीस, और तीस में प्लस बारह किया तो बयालीस। देखिए इसमें आठ आठ जोड़, इसमें बारह बारह, मैंने कहा कि जो भी जुड़े दोनों में वही वही जुड़ना चाहिए। अठारह प्लस बारह तीस और तीस प्लस बारह बयालीस, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। अब डी देखते हैं, डी देख लेते हैं सही है या गलत। देखिए सात में प्लस किया सात तो चौदह तो आ गया, लेकिन इधर कितना हो रहा है प्लस चौदह। मैंने बताया कि दोनों में वही वही प्लस होना चाहिए, इसका मतलब दोनों में प्लस किसमें हो रहा है बारह बारह प्लस हो रहा है दोनों में सेम वही, ऑप्शन सी सही है। देखते हैं दोस्त अगला प्रश्न, देखते हैं दोस्त अगला प्रश्न। ये प्रश्न कह रहा है कि फ्रूट को हमने F R U I T को हमने क्या लिखा, छह एक आठ दो एक नौ दो शून्य। तो हम इस टीम को क्या लिखेंगे, S T E M, इस टीम को क्या लिखेंगे। अब देखिए आप अगर गौर कर पा रहे हो तो इसमें लिखा क्या है, इसमें एफ का क्या होता है छह, आर का अठारह, यू का इक्कीस, आई का नौ, टी का बीस। इसका मतलब यह है कि प्रश्न में क्रमांक लिख दिया है कि कौन सा अक्षर किस क्रम में आता है। एफ का छह, आर अठारह, यू इक्कीस, आई नौ, टी का बीस। तो हम भी इसके वही लिख देते हैं क्रमांक। यस का कितना होता है दोस्त उन्नीस, टी का बीस, ई का पांच, यम का तेरह। उन्नीस बीस पांच तेरह जिसमें मिले ऑप्शन हमारा वही है। देख लीजिए उन्नीस बीस पांच तेरह, उन्नीस बीस पांच तेरह, ये देखिए ऑप्शन नंबर सी सही हो गया, क्योंकि इसने क्रम रखा हमने भी क्रम रख दिया, बात वही है। देखिए ए सी ई को इसने लिखा 135, वही प्रश्न है सेम। देखिए ए का एक, सी का तीन, ई का पांच, ए का एक, सी का तीन, ई का पांच। तो इसने क्रम लिख दिया तो डी का आप लिख दीजिए, डी का चार, एफ का छह, जी का सात, चार छह सात जिसमें लिखा हो उत्तर वही है। चार छह सात ऑप्शन नंबर ए सही है, बाकी तीनों गलत हैं। इसे देखिए, इसी तरह का प्रश्न है, लेकिन इसमें अपोजिट, जी का अपोजिट क्या होता है टी, और टी का क्रमांक क्या होता है, किस क्रम में टी आता है बीस में। देखिए जी का क्या होता है, मैंने आपको बताया था जीटी रोड, जीटी रोड गट, जी का टी और टी का क्या होता है क्रमांक बीस, तो जी का अपोजिट करके उसका क्रमांक लिख दिया है, ए का अपोजिट करके उसका क्रमांक, ए का अपोजिट जेड होता है, जेड का छब्बीस, ये देखिए। एम का क्या होता है तेरह, और तेरह का अपोजिट क्या होता है एन, एन का चौदह, ई का क्या होता है पांच, ई का अपोजिट क्या होता है वी, वी का बाईस। ये देखिए इसने अपोजिट लिखा तो कह रहा है कि टीम को, टीम को आप क्या लिखेंगे, मैंने गेम को ये लिखा तो टीम को आप क्या लिखेंगे, देखिए लिख देते हैं बिल्कुल। टी का क्या होता है उल्टा जी, जी का क्रम का क्या होता है क्रमांक सात। समझते जाइए, टी का उल्टा करके रखना है, टी का अपोजिट और अपोजिट का क्रमांक, टी का उल्टा जी, जी का अपोजिट, जी का क्रमांक सात। ई का देखिए, ई का, ई का अपोजिट क्या होता है वी, और वी का क्रम होता है बाईस, सात बाईस। ए का अपोजिट दोस्त छब्बीस, ए का अपोजिट छब्बीस, ए का अपोजिट जेड होता है, जेड का क्रमांक छब्बीस। और यम देखिए, यम, यम का अपोजिट क्या होता है एन, एन का क्या होता है क्रमांक चौदह, सात सौ बाईस छब्बीस सोलह, सात दो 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 तीन बार छह सौ चौदह, ऑप्शन हमारा ये मिल रहा है। देखिए अगर आपको क्रम अपोजिट याद भी ना हो तो आप इस प्रश्न से इस प्रश्न को देखकर कर सकते हैं। कैसे, देखिए समझिए, जी का होता है बीस और जी का अपोजिट होता है टी, तो बीस होगा, ठीक है, सॉरी जी का होता है कितना, जी का अपोजिट टी बीस और टी का अपोजिट होता है जी, जी का सात। ये देखिए ई का अपोजिट इसमें लिखा है बाईस, बाईस आएगा। ए का अपोजिट यहां से ले लीजिए, ए का अपोजिट छब्बीस और एम का अपोजिट भी यहां से उठा लीजिए चौदह। देखिए टी का अपोजिट क्या होता है जी और जी का क्रमांक, यानी अपोजिट करके उसका क्रमांक लिख देना है।
दोस्तों, हमने बहुत सारे आज प्रश्न पढ़े। अब देखिए, कल जो इस चैप्टर के सादृश्यता जो पाठ का नाम है, इसकी केवल एक क्लास और चलेगी, सादृश्यता फिनिश, यानी कि इस किताब का हम पहला चैप्टर पहला चैप्टर पूरा समाप्त कर चुके। हमने चार क्लास पढ़ी, एक क्लास हम और पढ़ेंगे, यह सादृश्यता चैप्टर पूरी तरह खत्म हो गया। अगर सादृश्यता से इसी प्रकार के सवाल आएंगे, किसी भी परीक्षा में सादृश्यता के अगर सवाल आ जाएंगे तो आप बिल्कुल आसानी से कर लेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने हर तरीके के सवाल बता दिए हैं। जो भी किताब में सादृश्यता से क्वेश्चन आते हैं परीक्षाओं में, सभी तरीके के मैंने बता दिए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अपने मित्रों को शेयर करिए। मिलते हैं कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।